कि देखिए टैक्यो मैट्री आपके दो सब दो वर्ड से मिलके बना है टैक्यो और मैट्री मैट्री का मतलब मेजर्मेंट से हैं यहां पर जो मैट्री है कि दीजना इसका मतलि मैजर्मेंट मेずर्मेंट कर लें तो वही आपका टेक्यो मैट्री का तरी का ठीक totalmente DR condition में ऐसा करते हैं ढूध चन रोड यह दो इंस्ट्रुमेंट हमको लगते हैं तेक्यो मेट्री से सर्वेग गए एक आपको चाहिए टाइक्योमेटर और दूसरा चाहिए आपको स्टेडिया रड टाइक्योमेटर सिम्पल आपका एक जैसा होता है सेम वैसे ही होता है बस थोड़ा सा इसमें जो क्रॉस हेर्स होते हैं उनमें हमारे पास तीन होरिजोंटल क्रॉस हेर्स होते हैं आगे देखेंगे उसको तो सब पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है थोड़ा थियोरी है कुछ डेरिवेशन है डेरिवेशन से आपका फॉर्मला जेनरेट होगा उसके हमको मेंनी तो करना कोश्चन से हैं ठीक है चलिए क्या लिखा हुआ है Tachymetry surveying is defined as a method of angular survey in which a tachymetry is used to determine the horizontal and vertical distance between two points thus eliminating the tedious process of chain survey to measure horizontal distance tachymetry surveying is preferred over chain or tape surveying इस फास्टर एंड मोर कन्वीनियंट इस्पेशली इन हार्ट टेरेन सच आज ब्रोकन ग्राउंड डीप रवाइन स्ट्रचेस ऑफ वाटर बोडिज एसक्टरा यहां पर देख्या लिखा हुआ है टैक्यों में हम लोग क्या करते हैं मेंली आप होरीजोंटल वर्टिकल डिस् निकालने के लिए तो आपके पास चेंट टेप अडरेडी अबेलेबल था लेकिन चेन और टेप को आप जब आप प्लेन एरिया में काम करते हैं तब तो सुटेबल होता है लेकिन जब अंडिवरें में काम करते हैं या ब्रोकन ग्राउंड का मतलब हो तो बहुत जाए अब आपको सर्वे करना है आपको इसके बीच के डिस्टेंस निकालना है सेम यहां भी यह पाइब मुझे पॉइंट एक और यह आपका पॉइंट भी है आपको एसे बी का डिस्टेंस फाइंड आउट करना है ठीक है चलिए तो सिंपल अगर आपके पास अगर प्लेन पूरा ग्राउंड तो आप अच्छा है कि आप चेंड रखें यहां पर टेप रखिए और यह पर डिस्टेंस आप कैल्कुलेट कर लिजए चेंड को एसा स्ट्रेट रखना हमारे लिए पॉसिबल है लेकिन अभी आपका अपको एसे बी का डिस्टेंस चाहिए तो आप क्या वॉर्टर बोर्ड में वीच में काम कर अचाना ऐसा कुछ खाई आ गया अपका तैक्योमेट्री यूज कर लेते हैं तैक्योमेटर सिंपल आपका एक होता है उसमें भी सेंपल क्रोस चाहर होते हैं और एक तरह पर पकड़ते हो उसमें सब रिडिंग को पढ़ लेते हो और को पढ़ के आप क्या करते हो डिस्टेंस को फाइंड आउट कर लेते हो दो पॉइंट के बीच में क्लियर है यह तक चलिए नेक्स्ट आईए देखिए हमको इसमें यूज करना है टैक्योमेटर होता क्या सब्सक्राइब देख लेते हैं और ट्रांजिट थूरोलाइट फिट इंडिवी है इसरिए सब्सक्राइब थो अधरेवर ना बाद शिंपल आपका जो तो हीम लेवेलिम अ कर देख ज़ हो modal इंडे को आपका क्या मालन जी इस शुथ धर आपका झा chain ah तो यहां पर आपका डाइफर्म और यहां पर आपका क्रॉसर बना होता है कुछ जो क्रॉसर आप देखो गें आपने टेलिस्कोप के अंदर से कोई बात में क्लास अभी स्टार्ट हुआ है ठीक है चलिए तो कुछ आपको ऐसा देखें आपका अंदर से कि आदित्य पीडियाफ तो अपलोड मैं कर दियूं आपको गेट वाले में नहीं मिल रहा है गेट के कंटेंट सेक्शन में आप जाएंगे ना तो जो गेट अगनी वाला बैच आपका आदित्य या वह वाला है प्रज्यान बैच है इसके पहले का लेवलिंग और आपका कंट द्रॉरिंग दोनों को अपकूलोड करते हूं प lg अपको कणेंट अप्लोड है ना देखिए अगर आपको नहीं मिलना देते हैं आप content section में जाएगा और आपको वहां पर दिखेगा गेट 2024 करके लिखा होगा एक उसके अंदर आप जाएंगे ना तो नहीं है upload कुछ बोल रहे हैं गेट 2024 के अंदर जाओगे न तो वहां पर आपको वह लिखाओ मिलेगा कुछ complete syllabus करके हैं उसके अंदर आप क्लिक करेंगे तो आपको लास्ट में मिलेगा आपको survey करके तो उसके अंदर आप क्लिक करेंगे तो उसके अंदर आपका वीडियो भी ह बड़ी मटीरियल्स होंगे एक आपका होगा इंडुड़क्षन का दूसरा होगा लेवलिंग का पहले मैं कैसे ना हाफ आफ डाली तो पूरा एक साथ डाल दी हूं तो उन दोनों को डिलीट कर दी हूं और एक फुल डाल दी हूं ठीक है तो एक वह गया और तीसरा आपका सब्सकूर है अलग-अलग नहीं है ठीक है जलिए आई США पर आया यहां पर देखं़ यहां पर आपको स्टाफ दीखरा होता उसको अस इस कपड़ लेकिन इसमें क्या है ड्यक्यम ईकिश्क प्रकूमिटे में क्या होता है जो क्रॉस होते हैं इसका मतलब क्या है ग्राउंड ऐसा होगा जाट कर लिए यहां पर इंस्रुमेंट फाओगा यहां पर आपको कोई एक ऊब्जर्वर है एक आपको यहां पर यह रिडिंग पढ़ रहा है ठीक होगा तो इतना पॉर्शन आपको दिख रहा होगा आपके यहां के टैलेस्कोप म Öyle party observer तो इसको यह दिख रहा होगा दिख रहा है यह लाइन यह तो वो दिख रहा होगा जितना आपको यहां प्रेंड रीडिंग को पड़ लेकिन जो टीक्यू में क्यों थोड़ा सा अलगसा क्रॉस हेर होता है इसमें ऐसा होता है एक यह तो वर्टिकल रहेगा रहेगा एक बीच का हेर ऐसा रहेगा जो लेवलिंग में भी होता था सिंपल यह होता था ठीक है यह आपका सिंपल डाइफ लेकिन जो इस्टेडिया वाला होता है उसमें उपर भी हेर होता है और एक नीच और नीचे का लाइन दोनों बराबर डिस्टेंस पर होता है ठीक है यह तक तो एसे वाली अभाझ मुक्क्रोными क्या बोलते हैं इस्तेडिया इंको तो refers अपर सिर्डिया ए अपका सब्कार है एक कोड़िया है यह इनिचे वाला हो गया खिल्गोष और भाल भीन इंग लोगर सदेज है क्लियर है क्या SIM करें एल्यान तक 事情 यहां पर यहां पर यहां से पढ़ लिग देखेगा अच्छारोपॉ आपका stadia rod या stadia bar बोलते हैं सेम आपका ऐसे staff होता है तो सेम वैसा staff होता है इसमें भी आपके पास clear है कि यहां तक चलिए very good next आज़ाए कि टैक्योमेटर के कुछ major features होते हैं इनको देख लेते हैं किया लिखा हुआ है the multiplying constant आगे आएगा multiplying constant क्या होता है कहां से यह term आया है ठीक है फिर भी अभी के यह कुछ important point से देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है the multiplying constant should have a nominal value of 100 जो multiplying constant होती है आपके instrument की उसकी value 100 होती है बताओं गाए क्या होता multiplying constant ठीक है and the error contained in this value should not exceed one in thousand और जो भी आप इसमें reading पढ़ते है ना उसकी जो value होती है one in thousand इसका जो error होता है one in thousand से exceed नहीं करता ठीक है next point पाइए the axial horizontal line should be equidistance from the upper and lower stadia hair जो हमने बोला जो आपका cross hair ना जो आपका ये cross hair है जो cross hair है आपका ये central part है तो जो आपके stadia hairs होंगे ये ये central hair से equidistance पर होगा मतला अगर आपका a distance तो ये भी आपके a distance पर याला hair होगा वही लाइन लिखा हुगा है तीसरे पर आईए the telescope should be analytic which means the additive constant should be zero अब ये additive constant क्या है और ये multiplying constant है आगे आपको पता हुगा ठीक है इसकी multiplying constant की value की 100 होती है tachometer के लिए और अगर आप analytic lens यूज करते हैं तो जो additive constant आता है आपके instrument का इसका value zero हो जाता है ठीक है डाट टैली स्कोप सुड़ भी पावर्फुल मैंगनिफिकेशन प्रॉपर्टी जो आपके जो टैली स्कोप है उसका जो मैंगनिफिकेशन जो है पावर वह बहुत अच्छा होना चाहिए ठीक है यह आपकी चार पॉइंट चार फीचर जो कि आपके टैक्शियों में होने चाहिए एसेंशियल फीचर सारे क्लियर मल्टिप्लेंग कॉंस्टेंट की वैल्यू हंड्रेड होगी जो इसमें एरर है वह वह वन इन थाउजंस एक्सीड नहीं करता है जो आपका यह जो हैर सेंटेडिया है यह सेंट्रल हेर के बराबर डिस्टेंस पे होता है तीसरा लिखा है कि जो एडिटिव कॉंस्टेंट है उसकी वैल्यू जीरो होती है और टैली स्कोप में जो आपके जो टैली स्कोप है आपका उसकी जो मैगनिफिकेशन जो प्रॉपर्टी वो पावर्फुल होनी चाहिए ठीक है ऐसा लेंस होता है एक एक एक्स्टर्नल लेंस होता है जो कि आपके आई पीस और अब्जेक्टिव के बीच में होता है जिसकी वह इसको पुट करने जो मारे B venıldı क्माम आता है हमारे इंट्रूमेंटाव जाता है ठीक है आगे देख क्या होता हुआ यह यह तक है नेक्स की ट्रिंसी करता है कि अथा पिर्ट करता है तो क्या लिखे अधा बहुत एक्जाम में पूछता है तो जो आइसो सादस्ट रांगल की प्रॉपर्टी होती है उस पर आपका टैक्योमेट्री वर्क करता है चीक है और यह प्रपर्टी क्या बोलता है कि रेशियो अब दिस्टेंस ऑप दी बेस फ्रॉप दी एपक्स एंड लेंथ ऑप दी बेस आपको एक्स्पेंड करूंगी इसका मतलब क्या है यहां तक क्लियर है क्या यहां तक क्लियर है यह प्रॉपर्टी क्या बोलता है जो प्रॉपर्टी आपकी किस पर बेस है तो आईसो सादस्ट रांगल की प्रॉपर्टी पर आपका जो टैक्योमेट्री सर्वे है इसका प् तोड़ा से प्रिंस्पल के बारे में बात कर लेते हैं जो ये लाइन लिखा हुआ है कि यह मांद है लाइन स्ट कर चोने मैस को द्र thousand है तो यहां नारे हमारी लाइन ऑफ होती वो तो कैसी होती है से स्ट्रैट होती है लेबलींग में यहीं पढ़ते हैं ठीक मिरने में कुझे सब्सक्रां है लेकिन यहां पर क्या है और नीचे kiddingी पंड़नें तो जे लाई आ रहा होगा है आपको यह पढ़ना है यह पढ़ना है और आपको यह पढ़ना एसको नाम डेथे को समल आप यह अपकी प्रिदिशरे जो आपको अपको डिस्पैंस पर्थे यह यहां da से इस इंस्ट्रूमेंट से लेके यहां तक डिस्टेंस होगा डि जिसको आप बोलोगे यह डिस्टेंस आप क्यालकुलेट कर लोगे ठीक है इसका फॉर्मुला आता आगे देखेंगे ठीक है चलिए यह हो गया कि से रिवा सेम मानले आपने अगर अपना इस्टाफ यहां रखायों मानलेजै आपने अपना स्टाफ यहां रखा होगा ऐसे आपना स्टाफ यहां रखा मानलेजै यह ठीक है च़ल По everyone teaspoon ले लेते हैं अभी के लिए इसको हमें नाम दे दिया मानलेजिए ओ चलो इसको आण देदो O इसको देदो आप यह आपका मालो A है यह B है और यह C है इसको आप बोलो A1 इसको बोलो C1 इसको बोलो B1 सेम इसको बोलो A2 इसको बोलो C2 इसको बोलो B2 तो जैसका प्रिंस्पल है क्या बोलता है कि डिस्टेंस जो रेशियो होगा किसका distance of the base from the apex and the length of base is always constant. इसका क्या मतलब हुआ? मान लीजिए हम इस triangle की बात कर रहे हैं OA2 B2 की आप triangle देखो OA2 B2 वैसिके आप triangle देखो OA1 B1 ऐसिंग triangle देखो OA B तो यहाँ पे आप क्या बोल सकते हैं कि OC2 यह distance OC2 OC2 और किसका ratio हो जाएगा? इसका distance यह distance A2 B2 किसके बरापर हो जाएगा? इस वाले triangle के OC1 OC1 बरापर A1 B1 और यह बरापर हो जाएगा यह OC अप क्या हो जाएगा? आपका AB यह सारे जो ratio है सारे क्या होंगे? बरापर होंगे constant होगा इसका value हाँ यह stadia का principle मतलब कि आपका principle of stadia महाँ कि stadia method ही है यह तरीके का ठीक है? जो tachymetry basic इसी principle पर काम करता है आपका अब पताओं यह सारे methods discuss करेंगे इसके बाद ठीक है? इसी principle का यूज करके पूरा हम derivation करके आपका यह दिस्टेंस का formula हम ले के आते हैं आगे देखेंगे clear है यह चलिए नेक्स्ट बात करते हैं पाक्योंटरी सर्वे के methods के ऊपर ठीक है? methods of tachymetry survey thought theory है लेकिन काम कही है चलो देख लेते हैं पहला इसमें जो आता है method आपका वह आपका stadia method of tachymetry अब इसके इंदर आपने पास दो method हैं एक आपका से fixed hair और दूसरा आपका movable hair जो stadia method यह क्या बोलता है the stadia technique of tachymetry is a popular method adopted for calculating horizontal distance and vertical elevation the horizontal distance between the staff station and the instrument station and the elevation of the staff station along the instrument line of sight is computed using this approach with only one observation from the instrument station this method of surveying can be further classified into the following two types इसके बार नहीं जो आपका stadia method commonly हम इसी method को follow करते हैं इस इस method के आप पर दो तरीकें करने की सॉल करके distance को calculate करने का पहला बोलता है आपका fixed hair method इसमें क्या लिखा हुआ है the device used for taking observation in this form of survey is a telescope इसमें a telescope होगा with two extra cross hairs one above and one below the center hair ठीक है the stadia hairs are one that equally spaced from the center when observed via the instrument telescope the stadia hairs are seen to intercept a specific length of the staff this is the most often used tachymetry surveying approach to basically हम लोग जो यूज करते हैं इसी प्रिंसिपल का यूज करते हैं सच thiख में क्या होता है ना यहां फे रसे नम से सिर्ट इस में क्या होता है सिक और में आ यह अधे यह आपका टेलिस्कोप है क्यों है यह आपका ऑबजेक्टीटिव यह आपका अबजेक्टीव कि यहां सबसको आपके अपका है कि इसाँ कर और भी है कि यहां है आयों और फोड़ा आ उन्हें सबावर्ण पार स्विक्स होता है इसको दिटेन्स फिक्ष सोटा है इसको है क्षेंज होता है इसका डिस्टंस होता है लेकिन आप क्या कर सकते हैं यह जो फिक सिर्फ इंटर्सरेक्ट है वो आप चेंज करते हैं ज्यसरा स आप दिस्टंस को बढ़हाओं एक अपनल इस एकसिस यहाँ टेंस को आप चेंज करते जा रहे हो डीमार दीवन रहे मल चेंज हो रहे है आपका इंटर सेप्ट या चेंज होते जा रहे हैं तो क्यों होता है इसमें इसमें जो आपके इंटरसेपट चेंज अम्ड़ी ऐसी दिश्टन्स को बदल दोंगे को जो उरी चेंश होगा ए यह इंटरसेस ऑफ क्या जो आप पढ़ते हो ना एस1 एस्टू और स्टू कि तीशिए तीन मतल्य स्टाफ है और स्टाफ स्ट्रार पूल tay न इस्टूर में service तो जब s3- s1 करते हैं आपको यह s मिलता है जिसको स्टाफ इंटरसप्ट बोलते हैं यह और इसके बढ़ाओगे आपका स्टाफ इंटरसेप्ट भी चेंज होता जाएगा यहां तक तो जनेखे, तो यह हमारा रहा है एक एस्से यह about जन्रेली हम इस सी मेथ्ध को फॉलो करते हैं चेंच जन्रेली हम इसी मेथ्ध को क्या करते हैं की यहां पथ हुआ संहरे देख लेते हैं जैद है देखिए यह माल लेते हैं हमारा कि यह हमारा टैली स्कूल है हमाल जी आपकी आई पीस है यहां पेपर हमाल जी जी इसमेंसे रे निकलती है जो इसमें से सब्सक्रोभ कर यह होता हैं फिक्सट रहेंगा डिस्टेंस आप बढ़ाओ गया बना Tamil होता है इसलिए इसका नाम फिक्स्ट हेयर मेथड है ठीक चल एक आप पर आता है यह से बीच से लाइन ठीक चल दूसरा आप माली जी यह पढ़ रहे हैं कि यह कि यह यह आपने रिडिंग पढ़ा इसको मालो आप बोल रहे हों यह यह एस one है यह एस two है और यह एस three यह आपने बोल दिया ठीक है चल लिए हम बोल रहे हैं कि यहां से यहां आपका यह एस है इसको हम बोलता है स्टाफ इंस्ट्रूमेंट का और इंटरसेप्ट क्लियर है अब देखों है यह कहीं पर आपका इंस्टूमेंट का वर्टिकल एक्स होता है यहां कहीं पर आपके instrument की वर्टिकल एक्सिस है यह आपके instrument की मालों यहां कहीं पर वर्टिकल एक्सिस है तो वर्टिकल एक्सिस से जहां तक मैं अपना staff रखे हो आप इस distance को आप capital D बोलते हैं यह distance आपका capital D कहलाता है clear है लेकिन अभी के लिए मान लिए हमारे यह point O है बोल लेते हैं इसको O हो गया यह S1 हो गया यह S3 बीच का S2 है अगर मान लो कि अगर यह आपका यह पूरा अगर आपका theta है अगर यह पूरा आपका theta है theta का अगल बन रहा है तो यह आपको जाएगा theta by 2 अगर अगर तो यह बाते हैं इस इसको हम बोल लेते हैं इस दी बोल लेते हैं भी के लिए होने के यहां से यहां तक हम capital D बोलते हैं अपना total distance चलिए यहां लगाते हैं similar triangle similar triangle की property लगाते हैं इस से क्या हो जाएगा इस से क्या हो जाएगा आप इस वर ट्राइंगल बात कर लाते हैं ओ एस वर इस पूर ट्राइंगल की ठीक है तो यहां पर आपका हो जाएगा यहां पर बोलेंगे टैन ठीटा बाई टू इक्वल टू आपका टैन ठीटा क्या होज़ेंगे तो यहां पर बोलेंगे तैन ठीटा बाई टू इक्वल टू होता है पर पेंदेग्रिवल बाई बेस होता है पर पेंदेग्रमाल टैके एस हैं और बेस आपका स्मॉल डी है तो यहां से आपका बोल सकते हैं कि डी इक्वल टू हो जाएगा आपका एस टीटा बाई टू ठीक है डीग्वल टू एस इस सार्ल यह अपको कितना हो जाएगा अगरम इसके बात करें तो यह को जाएगा एस बाई टू हो जाएगा यह तो यह बोल सकते हैं dot by two into s भोसकते हैं अपर इस से हूँ को यह समज में आ रहा है कि जो आपका distance होता है जो आपका distance आप निकाल रहे हो यह पूरा instrument आपके त्रीकज़़ा पर डिपेंड कर रहा है इस थीटा पर ठीक है तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं कि यहां से हम क्या बोल सकते हैं इस पूरे को आप यह हाफ कॉट ठीटा बाइटू यह पूरा पर कॉंस्टेंट हो जाएगा तो कि यह थीटा फिक्स रखते हो ठीक है तो यह हम ने माल लिया कि यह पूरी वैल्ली आपके के बराबर है यह पूरा वैल्ली आपके के बराबर है चलिए तो यहां से आप बोल सकते हैं कि D equal to जाएगा आपका K into S clear है यहां तक D equal to हो गया आपका K into S अब हम क्या करते हैं हमको अपने calculation को easy करने के लिए आप यह मान लेते हैं कि की value आप 100 बोलते हो आप कि की value 100 होगी तो के की value 100 कब होगी जब आप यहां पर theta कितना maintain करोगी जब तब आपकी k value 100 होगी तो हम बोड़ रहे हैं कि k value आपका half cot theta by 2 के बराबर है इस के को बोड़ आपको 100 चाहिए यह तो 100 चाहने के लिए आपको theta कितना होना की value कितनी होगी आप यहां सा निकाल लेते हैं चलो यह कीतना होगा 200 कोण होगा क Tetra कि कि इसको एसको 10th eth by two बोल सकते हैं बोल सकता है इसको ऐदकремा आपका 10 inverse 1 by 200 सकते हो आप ऐसा इसको सॉल्व करेंगे आप तो थीटा आपको मिल जाएगा जीरो डिग्री थीटा वेटो मिलेगा जीरो डिग्री 17 मिनट और मिलेगा को 11.32 सेकेंड के असपास इस टू को इधर भेज़ें आपको मिलता है यह जीरो डिग्री 34 मिनट और 22 सेकेंड के असपास इसका क्या मतलब हुआ इसका क्या मतलब हुआ कि आपको 100 वेल्यू तो मिलता है के का के का जो आपको कॉंस्टेंट है वो आपको 100 मिलता है यह वैल्यू कब मिल जब ठीटा किता रखोगे जब यहां पर सेट करोगे ऐसा यहां पर क्रॉस हैर ऐसा एडजस्ट करोगे कि जो यहां पर एंगल बन रहा है पर ठीटा वो किसके पराबर हो जीरो डिगरी 34 मिनट और 22 सेकंड इतना आप एडजस्ट करते हैं न तब आपको आपके इंस्ट्रुमेंट की जो के की वैल्यू होती हूँ आपको 100 मिलती है उस्ट्रुमेंट इस कैसे हुआ इस कॉंस्टंट को हमने के मान लिया हमने क्या कर लिया कि जो कि है आपको किसके बराबर है हाफ, कॉट, ठीटा वैल्टू, इसके बराबर है, यह बोल दिया आपने, क्योंकि S तो आपका चींज होते रहेगा, S तो आपका, जिससे सब डिस्टेंस को बढ़ाओगे, स्टाफ, इंटरसेप्ट है आपका S, यह तो चींज होते रहेगा, लेकिन आप यह थीटा को आप कॉंस्टेंट कर दोगे, तो आपका जो यह इंस्ट्रूमेंट है, इसका वैल्यू के का वैल्यू हम बोल रहेगा, तो यह 100 कब होगा, जिब आप अपने स्लोप को, एंगल को इतना मेंटेंड कर लो, 0 डिगरी, 34 मि 20 सेकेंड का, ठीक है, आगे से मैं थोड़ा बड़ा बनाऊंगी, नहीं समझ आया, देखो, कहां तक, यह तक यह क्लियर हुआ, यह 10 ठीटा वाई 2, हमने इस ट्रैंगल को देखा, O, S1, S2, मालज आप में ट्रैंगल देखा, आप में ट्रैंगल देखा, O, S1 और S2, दिख तो देखेंगे, O, आपका यह, आपका, S1, S2, है सी और S, तो इतना हो जाएगा, से लहें यह बनाइट जाएगा, यह तना इतना तरा एंटरल तो देखा N th Da आपे जाएगए, इस ट्रैंगल प्या गए, यह ट्राइंग है आप लगा दिया तेंगवर्ण फीटव सोता है तेंगा फ्लीट होता है धीट के नापस क्या है यहां पर टेंग। गुद्ध पर्पेंडी लो गार्ण लेकर चुंहें कि अपतो हुआ झाल कि यहां बद्य को बस के क्या करना है यह हाफ कॉट थीटर वाई टू इसको आपने बोले के के बराबर के आपका एक कॉंस्टेंट है ठीक है अब इस कॉंस्टेंट इसकी फिक्स कर दो कॉंस्टेंट क्या होता है जिसका वैल्यू आपने फिक्स कर दिया उसका हम स्थेगा है तो इसलें के लिए तो हंड्रड क psychologically अगतु वरन को कि अग्यम Więc की सिमिदें आपकर के करने के लिए करने के लिए एक की वर्य के लिए लेकर्ट कर दिए चरणी तो हरे जैसिकंद हो यह cut को cut थीटा को कहल सकते हैं 1 by 10 को cut होता है तो हमने 1 by 10, theta by 2 कर दिया इसको यह पर solve कर दो आपका value तो इतना आ जाएगा फर्मूला अभी आ गया बता रहूंगे तो हमने कभी कब आपसे एक्जामे पूछ लेता है कि आप यहां थीड़ाओ कि इतना रखोगे कि के की वैल्यू को हंडेड मिलती है के की वैल्यू तो बस आपको यह वैल्यू बताना था मेरको कि इतना वैल्यू होता है और आप इतना मेंटेन करते हैं अपने इंस्ट्रूमेंट में तब आपका के का वैल्यू वहां पर हंड्रेड होता है ठीक है यहां तक यहां तक ठीक है क्या चाहिए आप अब देखो लेकिन हम को तो पूरा यह अब दीखो आपको यह भी चाहिए यह और क्पूर को जो में फॉर्मुला बन्ता है जितने आपकर देखा ऒगा कि देखा होगा एखलै लिक्तों के सब यहां आप बताना है के डेरिवेशन कि कैसे आया अरे देखो यह सब किया है ना यह एस तो ही पहले था आपके यहाँ पे यह था ना एस इसको हमने मान लिया कि यह कॉंस्टेंट है तो आपका यह टम कॉंस्टेंट बन गए इसका वैल्वियू आपका हंड्रेड है ठीक है यह डेरिवेशन आपको अगर नहीं भी समझ में आया तो यह डेरिवेशन आपको कहीं काम नहीं आया आपको एक्जाम में डेरिवेशन नहीं आएगा आपको तो बस यह पता होना चाहिए अगर यह वाली पता होना चाहिए कि अगर आप इतना रखते है इस अंगल की वेल्यू आप जो यहां का एंगल बन रहा ना ये थीटा to watch the complete video download the mining gyan app from the play store enjoy a seamless learning experience without interruptions and subscribe to our youtube channel